Please consult your financial advisor before investing in trading. अगर बात करें Yes Bank के बारे में, टेक्निकल व्यू में थोड़ा सा ओवरबोर्ड जोन में आ रहा है, फ्रेश एंट्री के लिए शायद एक दो रुपया नीचे आए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सीईओ एमडी प्रशांत कुमार जी ने बहुत बड़ा बयान दिया है, 10 दिनों के अंदर सेल पूरी हो जाएगी। यहां पर अड़तालीस हजार करोड़ के जो एनपीए हैं वो सारे के सारे रफा दफा हो जाएंगे, तो ये बहुत पॉजिटिव रहेगा। और साथ साथ में जो इनका साथ डिश टीवी के साथ डिस्प्यूट चल रहा है, डिश टीवी भी अभी बैन नहीं हो रहा है। उन्होंने कहा है जो इनके डायरेक्टर्स हैं उनको रिफ्यूज कर दिया है और इन्होंने प्रपोज डाला है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर लेके आएंगे अपने यहां पर रादर देन Yes Bank के डायरेक्टर के। जेसी फ्लावर का जो हमने बताया है, सीईओ एमडी जी ने कहा है कि ट्रांजैक्शंस 10 से 15 दिनों के अंदर ये कंप्लीट हो जाएगा। बिजनेस लाइन के साथ इन्होंने इंटरव्यू किया है जिसमें बताया गया है अड़तालीस हजार करोड़ के जो स्ट्रेस एसेट हैं वो जेसी फ्लावर के साथ में ग्यारह हजार करोड़ रुपए इनको नेट मिल जाएंगे और ये बहुत ही अच्छा रहेगा। 1585 का रूल है जो आरबीआई के साथ इनका अप्रूवल भी आ जाएगा, तो ये बहुत ही पॉजिटिव खबर मानी जाएगी Yes Bank के लिए। इनके एसेट्स जो है, नेगेटिव एसेट्स जो है, वो सारे के सारे इनके बुक से क्लियर अप हो जाएंगे। व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट समझिए, यहां पर नेट एसेट जब इनके पॉजिटिव आने शुरू होंगे, एनपीए कम हो जाएंगे, तो ये इनके लिए Stock market में इनको मार्केट के रेफरेंस में पॉजिटिव ट्रेंड दिखाई देगा, ताकि इनकी क्लीन अप, जो बुक क्लीन अप हो रही है वो बहुत अच्छा है। प्रोविजंस राइज हुए थे पिछले क्वार्टर में 583 करोड़ के कंपैरिजन, पिछले साल के कंपैरिजन में यहां पर 377 थे, तो ये ऑलमोस्ट डबल हो गए हैं। यहां पर प्रशांत कुमार जी ने कहा है इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा पर ये कास्ट कस्टमर को पास ऑन किया जाएगा और इसका बैंक के ऊपर कोई ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट नहीं रहेगा यहां से अगर देखा जाए तो। और साथ साथ में प्राइवेट बैंक लेडर को अगर देखा जाए तो इन्होंने फिक्स डिपॉजिट अपने 2 करोड़ के नीचे अगर आप कर रहे हैं तो यहां पर अप टू 7% तक का आपको इंटरेस्ट रेट मिलेगा, सीनियर सिटीजन में 7.5% तक का इंटरेस्ट मिलेगा। लोन प्रोजेक्शंस भी काफी अच्छे हैं और अगर एक साल का परफॉर्मेंस देखा जाए तो 32% का रिटर्न दिखाया है Yes Bank ने एक साल के अंदर, और यहां पर अभी पूरे साल भर का हाईएस्ट लेवल पर चल रहा है, जो कि एक बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड माना जाएगा stock के लिए। जब भी stock 52 वीक हाई के पास होता है तो ये बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। टेक्नोलॉजी इनिशिएटिव चला रहे हैं जिसके चलते हुए बिजनेस को ग्रोथ करने की कोशिश करेंगे। इन्होंने आरबीआई के डिजिटल ई रूपी के साथ में भी अपना ट्रायल लॉन्च किया है और ये यहां पर इसके लिए एडवांटेज मिलेगा कि कस्टमर की जो डिमांड है, अगर कोई ई रूपी के थ्रू ट्रांजैक्शन करना चाहता है तो यहां पर प्रोवाइड करेंगे उसको, और साथ साथ में technology will help them different products को सेल करने के लिए। कोई भी कस्टमर नया आए तो उसको एक के साथ में एक प्रोडक्ट जरूर चिपकाएंगे ही चिपकाएंगे। इधर चलकर टेक्निकल व्यू देखते हैं इसका। तो कंपनी आज बंद होते होते सत्तर रुपए पचास पैसे पर बंद हुई है, जहां मार्केट ने थोड़ा नेगेटिव व्यू रखा है, Yes Bank slightly neutral view बना के रखा है। 50 डे मूविंग एवरेज को देखा जाए तो ये सोलह रुपए तीस पैसे के आसपास है, टू हंड्रेड मूविंग फोर्टीन रुपीज के आसपास है। काफी अच्छा शानदार जंप दिखाया है यहां से। अगर देखें तो यहां से इसने बंप करना शुरू किया था जब इसका भाव करीब पंद्रह रुपए के आसपास था। हम कंटिन्यूअसली इसको बाय की रिकमेंडेशन दे रहे हैं अपने चैनल पर। जिन जिन लोगों ने भी हमारे साथ इसको बाय किया हुआ है काफी अच्छा प्रॉफिट करके रखा हुआ है अभी भी stock का।
वॉल्यूम काफी अच्छा था, आज भी 131 मिलियन शेयर एक्सचेंज हुए हैं। और साथ साथ में अगर यहां पर देखिए सुपर ट्रेंड का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है सोलह रुपए सत्रह पैसे, सोलह रुपए पचास पैसे के आसपास। ये करंट मार्केट प्राइस से एक रुपए गिर सकता है, सोलह रुपए पचास पैसे के आसपास का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा। मैकडी ने यहां पर बाय सिग्नल मेंटेन किया हुआ है, पर मोमेंटम थोड़ा सा कम होता जा रहा है मैकडी का। और साथ साथ में वोर्टेक्स इंडिकेटर देखें तो अभी ये स्लाइटली न्यूट्रल जोन बना के घुमा हुआ है। बुलिंजर बैंड की डायरेक्शन ऊपर है, बैंड के ऊपर बैंडविड्थ देखें तो छह के आसपास है, तो अगर ऊपर बढ़ता है जब भी ये पॉजिटिव खबर आएगी तो पॉजिटिव टेरिटरी में काफी अच्छा जाएगा। और अगर बुलिंजर बैंड के लोअर हिस्से में भी आया तो सोलह रुपये पचास पैसे का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लग रहा है इस stock के लिए। टेक्निकली इस बात को ध्यान रखिए, दो परसेंट ज्यादा निवेश मत कीजिएगा किसी भी stock में। और अगर हमारे साथ जुड़ना है तो मिल रहा जय हिंद।